नमस्कार। कई लोग sangrihini से जो लोग परेशान हैं, जिसे IBS के नाम से जाना जाता है, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम के नाम से भी जाना जाता है, इसमें आंतड़ियाँ ठीक ढंग से काम नहीं करती, ख़ास तौर पे बड़ी आंत जो है अपना पाचन का काम ठीक ढंग से नहीं कर पाती। तो इसमें रोगी को कभी kabj की शिकायत तंग करती है, कभी दस्त की शिकायत तंग करती है। ज़्यादातर जो रोगी होते हैं उनको बार बार मल त्याग करने जाना पड़ता है। कुछ रोगी को लक्षण के रूप में kabj की शिकायत भी देखी जाती है, थोड़ी थोड़ा मल त्याग करने जाना पड़ेगा मगर घंटों उसमें व्यतीत करना पड़ जाएगा उनको। तो वो बार बार हमसे जानना चाहते हैं जी सर बहुत सारी जो जड़ी बूटियाँ होती हैं उनमें से हम कौन कौन सी जड़ी बूटी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं उनको कहना चाहूँगा कि आप परेशान मत होइए, ये जो मैं आपको जड़ी बूटी बताने जा रहा हूँ इनमें से कोई एक जड़ी बूटी का इस्तेमाल करके आप अपनी बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। यही औषधियाँ आपकी बीमारी को छुटकारा पाने के लिए आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेंगी। इन औषधियों का आप इस्तेमाल पाउडर के रूप में, काढ़े के रूप में या शरबत के रूप में इस्तेमाल करके या हिम के रूप में इस्तेमाल करके भी लाभ उठा सकते हैं। सौंफ ला के उसको थोड़ा अधभुना करके उसका पाउडर बना के एक चम्मच सुबह शाम दही या लस्सी के साथ इस्तेमाल करने से भी आपको लाभ मिलेगा। बेलगिरी सूखी या बेलगिरी ताजी, ताजी का शरबत बना के सुबह शाम इस्तेमाल करें, सूखी का पाउडर बना के सुबह शाम दही लस्सी के साथ इस्तेमाल करने से आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। केले का पाउडर बना के, कच्चे केले लेके उसको सुखा के पाउडर बना के आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अनार का इस्तेमाल या पके हुए केले को दही के साथ इस्तेमाल करने से भी आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। अनार का जूस या अनार का इस्तेमाल करना भी आपके लाभकारी साबित होगा। कूड़ा छाल आती है जिसे कुड़च कुटज छाल के नाम से भी जाना जाता है, उसको लाके पीस के पाउडर बना के एक चम्मच पाउडर सुबह, एक चम्मच पाउडर शाम को दही लस्सी के साथ इस्तेमाल करने से भी आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। नेत्रबला घास आती है, उसको लाके पीस के पाउडर बना के अनार के शरबत के साथ इस्तेमाल करने से भी sangrihini से छुटकारा मिलता है। इसी तरह अतीस कड़वी आती है, उसका इस्तेमाल पाउडर के रूप में इस्तेमाल करने से दही लस्सी के साथ बहुत अच्छा लाभ मिलता है। इंदर जो आते हैं उसको पीस के पाउडर बना के उसका इस्तेमाल करने से भी sangrihini में लाभ मिलता है। राल सफ़ेद आती है, उसका पाउडर बना के सुबह शाम दही लस्सी या अनार के शरबत दोनों में से कोई एक चीज़ के साथ इस्तेमाल करने से sangrihini से छुटकारा मिलता है। जायफल को दही या लस्सी में घिस के पीने से भी हमें sangrihini से छुटकारा मिलता है। नागरमोथा का पाउडर बना के सुबह शाम पानी के साथ या दही लस्सी के साथ इस्तेमाल करने से भी sangrihini से छुटकारा मिलता है। इसबगोल का छिलका, एक चम्मच सुबह शाम पानी या दही लस्सी के साथ इस्तेमाल करने से भी sangrihini से छुटकारा मिलता है। या इसबगोल का दाना ला के उसको पीस के पाउडर बना के आधा से एक चम्मच सुबह शाम खाने से भी लाभ मिलता है। कई लोग इसब बेल का दाना ला के, इसबगोल का दाना भी बोल सकते हो आप इसको, या इसबगोल के बीज भी बोल सकते हैं, इनको ला के एक चम्मच एक कप पानी में रात को भिगो के छोड़ दे, सवेरे उठ के उसको खाली पेट खाएं, सुबह भिगो के छोड़ दे, रात को खाना खाने से पहले एक घंटा आप खाएं। तो इसको दही लस्सी में मिला के भी खा सकते हैं। किसी तरीके से पाउडर फॉर्म में या भिगो के जैसे आपको अच्छा लगे वैसे खा के भी sangrihini से छुटकारा पा सकते हैं। सूखा धनिया को पीस के पाउडर बना के सुबह शाम आप पानी के साथ या दही लस्सी के साथ भी इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। आंवले का पाउडर बना के एक चम्मच सुबह शाम दही या लस्सी के साथ इस्तेमाल करके भी आप लाभ उठा सकते हैं। पोसत दाना जिसे हम खसखस के नाम से जानते हैं, उसका पाउडर बना के एक चम्मच दही लस्सी के साथ इस्तेमाल करने से बहुत अच्छा आराम मिलता है। मोच रस आती है, मोच रस को पीस के पाउडर बना लें, आधा चम्मच मोच रस का पाउडर एक गिलास लस्सी के साथ इस्तेमाल करें सुबह, इसी तरह शाम को इस्तेमाल करने से भी बहुत अच्छा लाभ मिलता है। रूमी मस्तंगी आती है, उसका पाउडर दही या लस्सी के साथ इस्तेमाल करने से भी लाभ मिलता है। सौंठ को पीस के पाउडर बना के चौथाई चम्मच सुबह शाम लस्सी के साथ इस्तेमाल करने से भी बहुत अच्छा लाभ मिलता है। लोद्र पठानी को पीस के पाउडर बना के गुनगुने पानी के साथ इस्तेमाल करने से भी बहुत अच्छा लाभ मिलता है। धाई फूल ला के पीस के पाउडर बना के सुबह शाम लस्सी के साथ इस्तेमाल करने से आधा चम्मच सुबह आधा चम्मच शाम को खाना खाने के बाद इस्तेमाल करने से बहुत लाभ मिलता है। शंख भस्म आती है किसी भी कंपनी के लेके एक चुटकी सुबह शाम दही या लस्सी में मिला के, एक कटोरी दही या एक गिलास लस्सी में मिला के सुबह शाम इस्तेमाल करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। इससे आंतड़ियाँ अपनी ठीक ढंग से काम करने लग जाती है, आंतड़ियों में ताकत मिलती है और sangrihini जिसे हम IBS की शिकायत कहते हैं वो दूर होती चली जाती है। ये सभी जड़ी बूटियाँ आपने इस्तेमाल नहीं करनी है, इनमें से कोई एक जड़ी बूटी का इस्तेमाल करके आप लाभ उठा सकते हैं। ये जड़ी बूटियाँ आपको कहाँ से मिलेगी? जहाँ आप रहते हैं वहीं आसपास में देसी जड़ी बूटियाँ रखते हैं, उनको पंसारी कहा जाता है। उनके पास से ला के पीस के पाउडर बना के या काढ़ा बना के या शरबत बना के या हिम के रूप में इसका इस्तेमाल करके आप लाभ उठा सकते हैं और अपनी बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।